नमस्कार दोस्तों एके राइटर यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आपकी बैंक की पासबुक कहीं पर खो गई है या फिर फट चुकी है तो इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि किस तरह से आपको एक बैंक को एप्लीकेशन लिख कर देना है और आप बैंक से वापस एक नई पासबुक प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको करना क्या है, एप्लीकेशन लिखने के लिए सबसे पहले आपको लिखना है सेवा में श्रीमान शाखा प्रबंधक और जो भी आपकी बैंक की ब्रांच है यानी State Bank of India, Bank of Baroda, Punjab National Bank, जो भी आपका बैंक है उसका नाम लिख देना है और जो भी आपकी सिटी है सिटी लिख के आपको अपने राज्य लिख देना है। विषय के अंदर आपको लिखना है बैंक पासबुक के खो जाने पर नई पासबुक के लिए आवेदन पत्र, ये विषय आपको डाल देना है। आगे आपको लिखना है महोदय जी सविनय निवेदन है कि मैं यहाँ पे जो खाली बॉक्स है वहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है, आपके बैंक का खाताधारक हूँ, मैं आपकी बैंक के सेवा का लाभ विगत वर्षों से लेता आ रहा हूँ, जिसका खाता संख्या, जो भी आपकी खाता संख्या है वो यहाँ पर इस खाली बॉक्स में लिखनी है। महाशय कारण यह है कि मेरी बैंक की पासबुक कल बाजार से लौटते वक्त बाजार में मेरा पासबुक गिर गया और मैं उसे पुनः प्राप्त नहीं कर सका, जिसका मैंने पुलिस थाने में प्राथमिक शिकायत कर दी है, जिससे मुझे कुछ दिनों से अपने खाते से संबंधित लेन देन की जानकारी प्राप्त नहीं हो पा रही है तथा बैंक से जुड़े अन्य कार्यों में परेशानी आ रही है। इस समस्या के निराकरण के लिए मुझे एक नए बैंक पासबुक की आवश्यकता है। यह बात आपको अपनी एप्लीकेशन में लिख देनी है, जो मैटर हमने आपको लिखकर बताया है। अगर आपकी पासबुक कहीं पर खो गई है या फिर लापता हो गई है तो यह बात आप लिखिएगा। इसके बाद आपको आगे लिखना आता है श्रीमान से विनम्र निवेदन है कि आप मेरे खाता संख्या, वापस आपको अपनी खाता संख्या लिखना है, के लिए नया बैंक पासबुक प्रदान करने की कृपा करें, जिसके लिए मैं सदा आपका आभारी रहूँगा। यह बात भी आपको लिख देनी है। आगे आपको लिखना है आपका विश्वासी, आपका जो अकाउंट में नाम लिखा हुआ है यानी बैंक पासबुक पे जो नाम था वो नाम आपको यहाँ पे लिखना है। आपकी जो अकाउंट नंबर है वो यहाँ पे वापस अकाउंट नंबर आपको डालना है और आपके मोबाइल नंबर है मोबाइल नंबर लिखिएगा। इसके बाद जिस तारीख को आप ये एप्लीकेशन लिख रहे हैं उस दिन के आपको दिनांक डाल देनी है और जो आप बैंक में लेन देन करते समय हस्ताक्षर करते हैं वो हस्ताक्षर आपको कर कर ये एप्लीकेशन आपको बैंक के किसी भी कर्मचारी को दे देनी है। बैंक कर्मचारी आपको जो पासबुक के लिए निर्धारित चार्ज रखा गया है वो चार्ज काट कर आपको एक नई बैंक पासबुक दे देंगे और आप वापस अपना कार्य सुचारू रूप से कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से अगर आपकी भी बैंक पासबुक कहीं पर खो गई है तो आप बैंक को एक नई एप्लीकेशन लिखकर पासबुक के लिए आवेदन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करिएगा। अभी तक आपने हमारे चैनल एके राइटर को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।